Hello dear friend, technical science info में आपका स्वागत है। आज मैं अपना नया टॉपिक लेकर आया हूँ, design of shaft. Design of shaft होता क्या है? Design of shaft का हिंदी होता है कि शाफ्टों का अभिकल्पन। ठीक है, बने रहिए इस वीडियो में और साथ में अपने कॉपी और पेन लेकर बैठे और नोट करते रहिए साथ साथ में ही। आइए देखते हैं shaft का डिफिनेशन होता क्या है। तो shaft का लिखिए, shaft एक shaft एक ऐसा मशीन अवयव है जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर शक्ति प्रेषण के कार्य आती है। ठीक है, और यह विभिन्न यह विभिन्न घूर्णन गति करने वाले भागों को सहारा देता है तथा मरोड़ को भी प्रेषित करता है। तो ये ये घूर्णन गति करने वाले घूर्णन गति करने वाले भाग भाग एवं पुली, गियर आदि को हो सकते हैं, जैसे कुंजी द्वारा शाफ्टों पर लगे होते हैं। जो कुंजी है, मैं कुंजी पहले भी बता चुका हूँ और कुंजी आने वाले वीडियो में भी पढ़ेंगे। ठीक है, तो पहले मैं बता दूँ, जो घूर्णन आदि के shaft है जो कि प्रेषित होता है, जो शाफ्टों के एक दूसरे अवयव से शक्ति प्रेषण होता है, तो जो घूर्णन होता है, आपने सेकेंड में पढ़ा होगा मोस में कि घूर्णन जो होता है वो घूर्णन पढ़ा होगा और मड़ोर पढ़ा होगा। मड़ोर वो होता है एग्जाम्पल पर कि मड़ोर का जो कि कपड़े की तरफ मड़ोड़ते हैं वो मड़ोर होता है। तो मड़ोर जो हम लोग का घूमता है सर्कल की तरह क्रैंक shaft या shaft, उसी को शक्ति प्रेषण करते हैं, तभी तो मेरी इंजन चलती है। या आपको मैं बता दूं, आपको ध्यान नहीं होगा, ठीक है, तो जो मड़ोर का मड़ोर का सूत्र होता है, ठीक है, मड़ोर का जो सूत्र होता है वो होता है टी अपॉन बटा में जे बराबर जी थीटा अपॉन में आई अपॉन क्यू अपॉन में आर बराबर क्यू अपॉन में आर। ठीक है, जो मड़ोर संबंधित मतलब कि ट्रेस ऑफ द रेटेड का सूत्र होता है वो होता है। ठीक है, और नोट में लिख लें ये कि ये घूर्णन गति करने वाले भाग पुली, गियर आदि हो सकते हैं जो कुंजी द्वारा shaft पर लगे होते हैं। ठीक है, ये भी कह रहा है कि घूर्णन जो गति होता है वो भाग पुली या गियर आदि हो सकता है या कुंजी हो सकता है या shaft पर लगे होते हैं। ठीक है, ये कह रहा है। और मैं बता दूं आपको, कोई आपसे पूछे कि shaft का मुख्य कार्य क्या होता है, तो आप shaft का मुख्य कार्य एक लाइन में आप बता देना कि पिस्टन की गति को नियंत्रित करना होता है। आपने पिस्टन देखा होगा तो उसका गति का नियंत्रित करना होता है shaft का। ठीक है, एक लाइन में। ठीक है, और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, कि आप मेरे चैनल पर न्यू स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बेल आइकन ऑन करें, क्योंकि जो मशीन डिजाइनिंग और थ्योरी ऑफ मशीन है, काफ़ी सारे सब्जेक्टें हैं, ठीक है, थर्मल है, मोस है, सोम है, सारी क्लासेस जो एसएससी जेई में पूछी जाती है कंपटीशन में, सारी सिलेबस मैंने ऑलरेडी एसएससी जेई प्लेलिस्ट में मैं बनाकर दे दिया हूँ। आप अभी तक नहीं देखे हैं तो उसमें जाकर देख लीजिए, जब एसएससी जेई की तैयारी करने वाले हैं तो, ठीक है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए देखते हैं हम लोग कि सामान्यतः सामान्यतः shaft दो प्रकार की होती है, ठीक है। सामान्यतः मतलब दो प्रकार की shaft होती है, कौन-कौन होती है? Transmission shaft, machine, transmission shaft और मशीन shaft. आइए ट्रांसमिशन shaft का डिफिनेशन जानते हैं कि ट्रांसमिशन shaft किसे कहते हैं। ट्रांसमिशन shaft वे shaft होता है, लिखिए कि वे shaft जो शक्ति स्रोत से मशीन को प्रेषण करने के काम आती है, ठीक है, प्रेषण करने के काम आती है वो shaft कहलाती है, ठीक है। और इन शाफ्टों पर इन शाफ्टों पर पुली, गियर तथा स्क्रीन आदि लगे होते हैं, ठीक है। जैसे इस ड्राइंग के माध्यम से है, ठीक है, स्क्रीन लगे हुए हैं ये। और उदाहरण में लिख दें आप, आप उदाहरण में नोट करें कि काउंटर shaft, काउंटर shaft और लाइन shaft तथा ओवरहेड shaft आदि होते हैं, ठीक है। और नोट में लिखें आप कि एक, एक ऑटोमेटिक वाहन के ट्रांसमिशन में एक shaft जो स्लाइडिंग गियर ले जाता है, स्लाइडिंग गियर ले जाता है और क्लच और प्रॉपर shaft, क्लच और प्रॉपर shaft के बीच ड्राइविंग कनेक्शन बना रहता है। जो प्रॉपर shaft होता है उसके बीच जो ड्राइविंग कनेक्शन होता है वो बना रहता है, ठीक है। और नोट में लिख लें आप कि मशीन जो shaft होता है उसे लाइनिंग shaft भी कहते हैं, ठीक है। और shaft पर मरोड़ कर्तन प्रतिबल का सूत्र क्या होता है ये भी आप लिख लें कि Q बराबर, ठीक है, Q इक्वल T अपॉन में J गुणे T अपॉन में टू, मतलब कि Q बराबर T अपॉन में J गुणे D अपॉन में टू होता है सूत्र, ठीक है। अब आता है मशीन shaft. मशीन shaft होता क्या है, मैंने तो इधर आपको हमने लिखा दिया का डिफिनेशन, ठीक है। इसका कार्य इसका कार्य मशीन के एक अवयव से दूसरे अवयव को शक्ति पारेषित करना होता है। जो मशीन shaft होता है इसका कार्य होता है कि मशीन के एक अवयव से दूसरे अवयव को शक्ति पारेषित करना होता है, ठीक है। और नोट में यह मशीन आपको दिखाते चलें, यह मशीन के भागों का ही एक अंग होता है, ठीक है। यह जो मशीन का होता है वो एक अंग भाग होता है, जैसे कि इंजन की क्रैंक और आदि हो सकते हैं, ठीक है। ये भी हो सकता है, जो कि ये मशीन shaft की डिजाइन है, ठीक है। मशीन shaft की ये डिजाइन है, ये ये घात की तरह बनी है। ये मैं ऑलरेडी वीडियो में मैं बना चुका हूँ, आप वहाँ प्लेलिस्ट में जाकर देख लें, मैकेनिकल इंजीनियर से प्लेलिस्ट बना हुआ है। अब बताया स्पिंडल क्या होता है, ठीक है। स्पिंडल क्या होता है आप नोट करें, लिखेंगे कि स्पिंडल मशीन का वो हिस्सा होता है, ठीक है, मशीन का वो हिस्सा होता है जिसमें टूल लगता है, ठीक है, जिसमें टूल लगता है, मशीन का वो हिस्सा होता है जिसमें टूल लगता है, वो स्पिंडल कहलाता है, ठीक है। और मेन मोटर में, मेन मोटर से आने वाली ड्राइव को, मेन मोटर से आने वाली ड्राइव को स्पिंडल तक ले जाने के लिए जो shaft बीच में है वो स्पिंडल shaft कहलाता है, ठीक। छोटे घूमने वाले shaft जो ये है, आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि छोटे घूमने वाले shaft को स्पिंडल कहा जाता है और स्पिंडल प्रायः सभी मशीन टूलों में प्रयोग में लाया जाता है, मतलब कि सभी टूलों में ये प्रयोग में लाया जा सकता है, आप ऐसे लिख लेंगे। और एग्जाम्पल में आप लिख लेंगे कि लेथ मशीन का ड्राइव shaft, और दूसरा एग्जाम्पल आप लिख लेंगे ड्रिलिंग मशीन का संपिंडन, ठीक है। आइए हम लोग आगे चलते हैं। एक्सल क्या होता है? एक्सल का हिंदी होता है धुरा। आपने धुरा तो सुना होगा, धुरा होता क्या है? तो धुरा लिखो आप नोट में, नोट डाउन करो नोटिस में अपने। धुरा उसे उस तरह के shaft को प्रदर्शित करने के प्रयोग में आता है जिन पर घूर्णन पुर्जा जैसे पहिया, रस्सी, ड्रम आदि को आदि को लगाया जाता है, आदि को लगाया जाता है और एक धुरे पर नम्न आघूर्ण कार्य करता है और धुरा एक दूस एक घूमते हुए पहिए को सहारा देता है। जो धुरा होता है, ठीक है, मान लो एग्जाम्पल पे आप, ये धुरा है, ठीक है, और ये आपका पहिया है, ठीक है, ये पहिया है। तो यही बोल रहा है कि कि धुरा एक्सल ऐसे shaft को कहते हैं जो घूमने वाले अंग, जैसे जो घूमने वाले अंग हैं, एक मिनट, जो घूमने वाले अंग हैं, यहाँ जो घूमने वाले अंग हैं, जो यूनिवर्सल ज्वाइंट होता है वो घूमने वाले अंग है, वो पहिया, पहिया और ड्रम, आप इसमें ड्रम लगा होता है पहिया में या ड्रम, ठीक है, तो वे shaft बेयरिंग की सहायता से क्राउसिंग पर लगे होता है, वो प्रत्येक एक्सल शाफ्टों पर नम्न घूर्ण आरोपित होता है, ठीक है। ये घुमा होता है, एक्सल पर बैरिंग पर लगा होता है, ये घूमता रहता है। आपको धुरा ज़्यादा डीप जाना नहीं है क्योंकि धुरा आप जानते ही हैं हर गाड़ी में होता है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल पर आप ले लें, रेल वैन पिछला धुरा, ठीक है, ऑटोमोबाइल का धुरा, ऑटोमोबाइल धुरा बोले तो ये तो रेल का हो गया, ठीक है। ऑटोमोबाइल धुरा बोले तो ऑटोमोबाइल सारे जो गाड़ियाँ होती है ऑटोमोबाइल से रिलेटेड, मैजिक हो गया, ट्रक हो गया, ठीक है, इस प्रकार के ऑटोमोबाइल आएंगे इसमें। जैसे कि आपने ये एक्सल shaft देखा होगा अक्सर, जो कि ये ट्रांसमिशन वाले आपने अप्रेंटिस किया होगा, तो ये लगा आपने देखा होगा जो धुरा में लगा होता है, ठीक है। ये वाला स्क्रीन पे जो दिख रहा है आपको, ठीक है। अब हम लोग आता है, लिखिए कंट्रोल shaft किसे कहते हैं, तो लिखे डिफिनेशन इसका। कंट्रोल shaft वह shaft हो, कंट्रोल shaft जो गियर बॉक्स में मुख्य shaft के समानांतर चलता है और उस पर पिनियन होता है, ठीक है, पिनियन होता है, उसे काउंटर, काउंटर shaft कहा जाता है, ठीक है। कहने का मतलब है कि वह shaft जो गियर बॉक्स में, ठीक है, गियर ध्यान से सुनिए, जो गियर बॉक्स होता है, गियर बॉक्स में मुख्य shaft के समानांतर चलता है, जो समानांतर चलता है और उस पर पिनियन जो लगा होता है, जो पिनियन लगा होता है उसे क्राउन shaft मतलब कंट्रोल shaft कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि ये है पिनियन जो लगा रहता है गियर बॉक्स में, ये, ये समानांतर चलता रहता है, ठीक है। इसी के बाद ये कह रहा है, ठीक है। आप या ऐसे लिख सकते हैं आप कि यह मुख्य या प्राथमिक shaft द्वारा, जैसे जो मुख्य हो प्राथमिक shaft, जैसे मतलब पहले shaft पर चलती एवं द्वितीय shaft भी होता है। जैसे मान लीजिए कि कंट्रोल जो shaft होता है उसे हम लोग द्वितीय shaft भी बोलते हैं। जैसे कि पिनियन जो है इसे दो लगा होता है, ठीक है, तो आप इसे कंट्रोल shaft या, या द्वितीय shaft भी कह सकते हैं। या किसी मशीन के अंग को शक्ति पारेषित करती है, ठीक है, जो मशीन होता है वो किसी अंग को शक्ति पारेषित करके देती है या shaft को मुख्य shaft में हैकलन या स्प्रिंग पिनियन या युगल की सहायता से जुड़ी होती है, ठीक है, से जुड़ी होती है, ठीक है। ये कह रहा आप यहाँ समझा देते हैं हम आपको। ये जो होता है ये ये होका होता है मुख्य shaft, ठीक है, मुख्य shaft होता है और वो होता है जैक shaft, ठीक है। जैक shaft को आप बोल सकते हैं कंट्रोल shaft या द्वितीय shaft, ठीक है। ये जो लगा हुआ है यहाँ से ये रोटेशन कर रहा है, ठीक है, और ये, ये, ये जो होता है वो द्वितीय shaft, द्वितीय shaft होता है। मतलब कि एक आउटपुट होता है, एक इनपुट होता है, एक कंट्रोल shaft लगा होता है, ठीक है, इंग्लिश में आप जाने तो। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला हम लोग का आता है कि जैक shaft होता क्या है। तो लिखिए जैक shaft का डिफिनेशन। जैक shaft अक्सर एक छोटा, लिखिए जैक shaft अक्सर एक छोटा सा स्टब होता है जिसके सिरों पर स्पोर्टिंग बेयरिंग्स होता है और इसके साथ दो, दो पुली गियर, ठीक है, दो पुली गियर तथा क्रैंक जुड़े होते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है इसका साफ साफ, ये तो किताबी ज्ञान हो गया, ठीक है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ये किताबी ज्ञान है, आप इसे नोट कर लें, जो कि आप पेपर में इस तरीके से लिख सकते हैं। अब याद करने का तरीका क्या है कि आप किस तरीके से लिख सकते हैं, इसे याद कर सकते हैं। तो आप लिख सकते हैं सीधा जैक shaft या काउंटर shaft की भांति, ठीक है, काउंटर shaft की भांति यह भी एक माध्यमिक shaft होता है, ठीक है, माध्यमिक shaft होता है जो एक shaft से दूसरे shaft तक, ठीक है, ध्यान से सुनिए, एक shaft से दूसरे shaft पर पारित करने में एक माध्यमिक की भांति, मतलब कि माध्य मतलब मध्यम की भांति कार्य करता है। तो इसी के संरचना काउंटर shaft की भांति होती है, ठीक है, किंतु काउंटर shaft की भांति इनकी गति की दिशा विपरीत नहीं होती है, जो गति की दिशा होती है इसकी विपरीत नहीं होती है। ये कहने आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। तो आपको हम ड्राइंग के माध्यम से समझा दें, ये जो होता है ये जैक shaft होता है, ये जो लगा हुआ जैक shaft, ये होता है आउटपुट और ये होता है इनपुट, ठीक है, ये होता है इनपुट। तो इसी ये ड्राइंग, ये डायग्राम जो है, आप ये डायग्राम बना लेंगे जो स्क्रीन पे दिख रहा है। आप ये डायग्राम बनाकर आप सीधी सीधी शब्दों में लिख सकते हैं कि जैक shaft या काउंटर shaft की भांति, या जैक shaft आप नहीं भी लिखेंगे तो इस तरीके से लिख देंगे हेडिंग लगा के कि जैक shaft काउंटर shaft की भांति यह भी एक माध्यमिक shaft होता है जो एक shaft से दूसरे shaft तक शक्ति पारित करने के एक माध्यमिक भांति कार्य करता है। इसकी संरचना काउंटर की भांति होती है। जो हम लोगों के काउंटर आगे हमने देखा ना कि काउंटर shaft किस तरीके से था, उसी तरीके से इसका भी होता है, ठीक है। ये बात बोल रहा है, जैसे कि एक यहाँ पुली लगी हुई है, ठीक है, ये दो पुली लगी हुई है, ये बेल्ट लगा हुआ है, तो इसको जब चला रहा है तो ये भी सर्कल, ये भी पुली इस तरीके से घूम रहा है, तो ये एक दूसरे shaft को शक्ति के प्रेषित करता जा रहा है, ठीक है। अब आता है हम लोग को लाइन shaft. आखिर लाइन shaft होता क्या है, लिखिए लाइन shaft का डेफिनेशन। लाइन shaft बनाने के लिए अक्षीय दिशा में कपलिंग के द्वारा बहुत सी शाफ्टों को जोड़कर शक्ति, शक्ति स्थानांतरण किया जाता है, ठीक है, शक्ति स्थानांतरण किया जाता है। नोट में आप लिख लें, कार्यशाला, कार्यशाला में एक मोटर की मदद से बहुत सी मशीन को एक, एक साथ चलाया जा सकता है, जैसे कि ड्राइंग में है, कह रहा है ये, पहले आपको मैं बता दूं, ये तो किताबी भाषा है, मैं याद करने के तरीका से बता रहा हूँ कि एक लाइन shaft कई शाफ्टों से मिलकर बनता है। नोट करें कि एक लाइन shaft कई शाफ्टों से मिलकर बनता है जो एक दूसरे के कपलिंग की सहायता से जुड़ा होता है। कपलिंग ये वाला मैं आपको ड्राइंग से बता रहा हूँ, ये जो कपलिंग है, कपलिंग है, ठीक है, तो एक दूसरे से ये जुड़ा हुआ है, ठीक है, एक दूसरे से ये कनेक्ट हुआ है। तो इसी को लिखेंगे, ड्राइंग से ही हम लोग बनाकर डिफिनेशन लिखेंगे अपने भाषा में कि एक लाइन shaft कई शाफ्टों से मिलकर बनता है जो एक दूसरे से कपलिंग की सहायता से जुड़ा होता है, जो वर्कशॉप, वर्कशॉप मतलब कि वर्कशॉप जहाँ काम करते हैं वहाँ में लाइन shaft बहुत से प्रयोग में लाया जाता है, जिससे इसमें एक इलेक्ट्रॉनिक मोटर एक लाइन shaft को घुमाता है या घुमाया जाता है। अलग-अलग शाफ्टों पर कई पुली लगा विभिन्न अन्य इकाइयों पर बैटरी की सहायता से shaft की शक्ति पारित कर देता है, ठीक है, या कर देती है। तो इस प्रकार एक ही मोटर की कई ड्राइव को शक्ति पारित हो जाती है, ठीक है। जैसे कि ये एक मोटर लगा हुआ है, ठीक है, एक मोटर की सहायता से one two three four, four हमारे कपलिंग जो है वो चलते हैं। जैसे एग्जाम्पल पर आप देख सकते हैं कि अपने घरों में, मतलब अपने घरों में नहीं, मतलब अपने गाँवों में जो आटा चक्की वाला मिल होता है या धान कूटने वाला हालर होता है, आप देख सकते हैं कि एक मोटर एक मतलब एक जगह पर चलता रहता है, ठीक है, उससे जो शक्ति पारित होती है तो एक सब मतलब कि ट्रांसफ़र होता है, तो इसके सहायता से इससे हजारों कपलिंग जुड़े रहते हैं, ठीक है, तो इसके सहायता से दूसरा ये चलता रहता है, ये भी चलता है फाटा लगकर, ठीक है, यही बात बोल रहा है, जैसे कि आप ड्राइंग पर देख सकते हैं, ठीक है। I hope उम्मीद कर रहे होंगे आप समझ गए होंगे। जैसे कि लाइनिंग shaft का एक डिजाइन है, ठीक है, ये एक लाइनिंग shaft का एक डिजाइन है, आप इसे भी देख सकते हैं।
मैं तो ये समझाने का हुआ, ठीक है। जैसे कि आप गांव में भी देखा होगा मोटर जैसे लगा है और एक से दूसरे से चलता रहता है, ठीक है। और इस तरीके से भी देख लीजिए आप, इसमें भी मैं दिखा देता हूँ आपको। ये जो है बेल्ट है, ठीक है, ये जो है बेल्ट लगा होता है। ये जो है पुली, जो बड़ा वाला पुली लगा होता है आटा चक्की में देखा होगा, ये कार्यशाला, ठीक है। यहाँ पे पहले ये पुली है, ये एक और दो पुली है, ये लाइन shaft है, ये जो है वो लाइन shaft है। गियर वन, जैसे एक गियर जो लगा हुआ है तो इस गियर से कार्य हमारे वन यहाँ हुए और दूसरा गियर से दूसरा कार्य ये हुआ और तीसरा गियर से तीसरा कार्य ये हुआ। तो एक मोटर से हम लोग का मतलब एक बैटरी से ये तीन कार्य हो रहा है। इसी के बोल रहा है कि, कि कार्यशाला में, ठीक है, कार्यशाला में यहाँ आपने देखा होगा कि यहाँ नोट में लिखा हमने कि कार्यशाला में एक मोटर की मदद से बहुत सी मशीनों को एक साथ चलाया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि इसमें हम लोगों ने इस प्रकार के सिंपल ड्राइंग में हम लोगों ने समझा, ठीक है, कि एक मोटर लगा हुआ है और एक लाइनिंग shaft ये है और गियर गियर जैसे कि ये वन वन टू और थ्री तीन कार्य यहाँ हो रहे हैं, ठीक है। किस प्रकार से मैं यहाँ ये बता दूँ आपको इस ड्राइंग में कि कौन कौन से क्या है, आप यहाँ से भी समझ सकते हैं, आप ड्राइंग समझ जाएंगे तो अपने से भी लिख सकते हैं। ये है जो ट्रांसमिशन shaft है, ठीक है, ये जो है ट्रांसमिशन shaft है, एक मिनट, ये जो है ट्रांसमिशन shaft है, ये इनपुट shaft है। आपने जा गया होगा ट्रेनिंग पे तो आपने देखा होगा ये ट्रांसमिशन shaft है, ये इनपुट shaft है, ये लाइनिंग shaft है, ये मशीन shaft है जो मशीन में shaft लगाता है, ये सिलेंडर shaft है मतलब कि स्पिंडल, हिंदी में स्पिंडल, स्पिंडल shaft है, ये क्रैंक्स, ये क्रैंक shaft है जो क्रैंक का हम लोगों ने बात किया था, जो क्रैंक से ट्रांसमिशन कैसे घूम रहा है क्रैंक। ये काउंटर shaft है, ये जो है ये काउंटर shaft है, ये आउटपुट shaft है, ठीक है। ये shaft इतने प्रकार के होते हैं। तो हम लोगों ने मुख्य मुख्य कौन कौन से shaft जाना है, ट्रांसमिशन shaft जाना है, ठीक है, और लाइनिंग shaft हम लोग जाने हैं, मशीन shaft जाने हैं और स्पिंडल shaft जाने हैं और क्रैंक नहीं जाने, हम लोग काउंटर, काउंटर shaft जाने, हम लोगों ने इतने विषय में जाना, ठीक है।
अब हम लोग को आता है अगला टॉपिक इसी का कि shaft द मटेरियल. मटेरियल का मतलब shaft, जो shaft होता है उसका मटेरियल क्या होता है, ठीक है, जो कि इसका हिंदी होता है। या मैं आपको पहले ये बता दूँ कि जो, जो shaft के पदार्थ का मुख्य चुनाव होता है, जैसे कि ये shaft है, इसका मुख्य चुनाव हम लोगों ने कैसे कैसे किया। मान लो ये बनाना है, मशीन shaft बनाना है, तो इस पदार्थ का हम लोगों ने कैसे चुनाव किया, तो आप पॉइंट बाई ऐसे लिख सकते हैं कि shaft का निम्नलिखित विशेष है, मतलब कि निम्नलिखित विशेष प्रकार के हैं। तो आप पहला लिख लेंगे कि shaft के पदार्थ की समर्थक ऊंच होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा लिख लेंगे कि shaft के पदार्थ में मशीन का गुण ऊंच होना चाहिए। तीसरा आता है घिसाव रोधी क्षमता ऊंच होनी चाहिए, जो घिसाव होती है जिससे कि ये चलेगा वर्क करेगा तो घिसेगा ही, तो इसका जो रोधक क्षमता होता है उसका ऊंच होना चाहिए। चौथा पॉइंट आप लिख लेंगे कि shaft के माध्यम में, जो shaft के माध्यम होते हैं उसका हीट ट्रांसमिशन मतलब गुण जो गर्म हो उसका सोखने का क्षमता रख, ये नहीं हो कि ये हमने ये सारे बना दिया वर्क करने वाला प्रोजेक्ट और ये हीट होकर ब्लास्ट हो गया, इस प्रकार के नहीं होना चाहिए। पांचवा पॉइंट लिख लेंगे हम लोग कि नोच क्रांतिक गुणांक कम होना चाहिए, जो इसका गुणांक होता है नोच, ठीक है, वो कम होना चाहिए, ठीक है। अब आइए हम लोग पढ़ते हैं shaft ऑफ मटेरियल क्या होता है। सामान्यतः लिखिए, सामान्यतः shaft की धातु माध्यम कार्बन इस्पात होती है, जिसमें कार्बन जीरो पॉइंट पंद्रह से जीरो पॉइंट चार परसेंट चालीस परसेंट तक रहती है, ठीक है। और इस प्रकार के इस्पात को मशीनिंग इस्पात कहते हैं। जो होता है इस प्रकार को हम लोग मशीनिंग इस्पात कहते हैं, ठीक है। उच्च, उच्च शक्ति की आवश्यकता होती है, इसमें स्टार लगाकर लिखे हैं, आप भी लिखिए, उच्च शक्ति की आवश्यकता होती है, ठीक है। और दूसरा स्टार लगाइए, पॉइंट बाई पॉइंट लिखते जाइए आप मटेरियल में। साधारण शब्द मतलब कि साधारण shaft के लिए प्रयुक्त सामग्रियाँ हल्की हल्की स्टील होना चाहिए। जो हम लोग बनाएंगे सामग्री उसके लिए स्टील हल्की होनी चाहिए, ये नहीं कि स्टील भारी हो गया और मेरा क्रैंक shaft बहुत वजन हो गया, उस प्रकार के नहीं होना चाहिए। इसके कहने का मतलब ये है। अब चौथा पॉइंट लगा लेंगे कि मिश्र इस्पात धातु का उपयोग होता है, जो मिश्र इस्पात होता है उसका धातु का उपयोग होना चाहिए, ठीक है। आइए अब हम लोग जानते हैं कि type of loading on the shaft, मतलब जो Type of loading होता है ऑन the shaft उसके बारे में जानेंगे कौन कौन से होते हैं। देखिए ऐसे तो ये shaft की सतह पर भारों के जो होते हैं वो निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब मैं बोल देता हूँ, आप नोट करना हो तो आप नोट कर लो, नहीं तो मैं तो मुख्य मुख्य जो मुख्य होते हैं मैं उनको लिखकर यहाँ पर लाया हूँ, जो कि एग्जाम में अक्सर पूछता रहता है, ठीक है। लेकिन इस प्रकार के तो निम्नलिखित प्रकार के होंगे, ठीक है। पहला आप लिख लोगे कि, कि बिंदु भार पर संकेंद्रीय भार, ठीक है। दूसरा आप लिख लोगे कि, कि सम परिवर्तन भार, मतलब कि अनफॉर्मल वैलिटी लोड, ठीक है। मतलब कि एक साइड से जैसे ये हो गया और एक साइड से झुक रहा है, ये, ये लोड, दूसरा ये हो गया, ठीक है। और हमने पहला बोला था कि जो बिंदु भार एवं संकेंद्रीय भार हैं, जैसे कि point of the control load, वो मतलब कि इस प्रकार से ये हो गया और इस पे मान लो कि ये, ये, ये लोड लगे इस पे इस तरीके से, तो ये सह रहा है, ठीक है। पहला ये हो गया। दूसरा हमने क्या बताया कि दूसरा इस प्रकार के, दूसरा का नाम होगा सम परिवर्तन भार, मतलब कि इनफॉर्मल वैलिंग लोड, ठीक है। मतलब एक साइड से ये लोड लग रहा है, ठीक है, इधर झुक रहा है, ओके। आप तीसरा लिख लोगे कि सम परिवर्तन भार, मतलब कि जो हम लोग ने पढ़ा इन्व-, इनफॉर्मल वॉलिंग भार, तो तीसरा होगा नॉन वेरिएबल वेरिंग लोड, मतलब कि नॉन वेरिएबल वेरिंग लोड। मैं आपकी स्क्रीन पर लिख देता हूँ, मेलिंग होगा नॉन, नॉन एनिवर्मल वेरिएबल, ठीक है, ये होता है। देखिए इस प्रकार से तो ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। जैसे कि एक्सल लोड, एक्सल लोड क्या होता है, जैसे कि एक्सल लोड इस प्रकार से, जैसे कि एक्सल इस तरीके से है हमारा, ठीक है, और इसमें ये लगे रहेंगे इस तरीके से, ये जैसे डिफरेंशियल एक हो गया इस तरीके से, मतलब लगे रहेंगे, ठीक है। या आप एक्सल लोड लिख लिए, आप लिख लेंगे कि ट्रांसमिशन लोड, मतलब कि ट्रांसमिशन लोड जैसे ट्रांसफर, जैसे बोलते हैं ना कि ट्रांसमिशन, उस तरीके से ट्रांसमिशन। फिर लेंकी लोड आप लिख लेंगे, मतलब ढेर प्रकार के सारी होती हैं। आप, आप मेन मेन मैं बता देता हूँ, आप मेन मेन लिख लो। bending मोमेंट लोड हो जाएगा, bending मोमेंट लोड आखिर होता क्या है, फिर trace of the trace moment load क्या होता है, मतलब इस प्रकार से ढेर है, लेकिन हम लोग इन्हें मुख्य जानेंगे। मुख्य कौन कौन होते हैं, शेयर्स फोर्स, bending मोमेंट, ठीक है, शेयर्स फोर्स क्या होता है, bending मोमेंट क्या होता है, ट्रूथ रिक्वायर्ड क्या होता है। तो लिखिए शेयर्स फोर्स होता क्या है। शेयर्स फोर्स ये होता है ऐसा बल जो बीम वस्तु को दो हिस्सों में अलग करने का प्रयास करता है या कर देता है, उसी को शेयर्स फोर्स कहते हैं। मतलब कि शेयर्स फोर्स बल दो बीम को हिस्सों को अलग करने का, जैसे मान लो कि ये बीम है, मतलब इस प्रकार के, एक मिनट, एक प्रकार के ये बीम है, मतलब लेटा हुआ बीम है, इसको फोर्स लगकर दो आदि करने का होता है, उसे शेयर्स फोर्स कहता है। जैसे कि डिफिनेशन में बता रहा है कि ऐसा बल जो बीम वस्तु को दो हिस्सा में अलग करने का प्रयास करता है या कर देता है, उसी को हम शेयर्स फोर्स कहते हैं, ठीक है। अब आता है दूसरा हम लोग का bending मोमेंट। bending मोमेंट होता क्या है, जब बीम पर एक किनारे शेयर फोर्स लगाया जाता है तो बीम दूसरे सिरों पर केंद्र मानकर घूमने का प्रयास करता है, उसे हम नमन घूर्ण या bending मोमेंट कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि जब हम लोग बीम पर एक किनारे, मतलब कि हमारी ये जो बीम हो गया, मैं लेटा बीम बना रहा हूँ क्योंकि आपको समझ में आएगा, ठीक है, ये बीम हो गया, तो जब किसी एक बीम के किनारे हम लोग एक बीम के किनारे मतलब लगा रहे हैं फोर्स, तो बीम की दूसरी सिरा, जो दूसरी सिरा होती है वो केंद्रित होकर मतलब ये रोटेट मतलब करके घूमने लगेगी, ठीक है, उसी को हम लोग bending मोमेंट कहते हैं। अब आता है हम लोग को सी नंबर कि वे फोर्स, ठीक है, वे फोर्स जो किसी चीज़ को घुमाने में एवं रोटेट में मदद करता है, उसी को हम लोग ट्विथ ट्रोथ कहते हैं, ठीक है, कहते हैं, ठीक है। आइए हम लोग वीवीआई क्वेश्चन बता देता हूँ, जो कि इस चैप्टर से वीवीआई क्वेश्चन कौन से आते हैं, जो कि पक्का आना ही आना है। नहीं आएगा तो आप प्लीज़ मेरे कमेंट में ज़रूर करिएगा कि आया नहीं, पर मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ कि ये क्वेश्चन ज़रूर आएगा, आएगा इस टाइम, ठीक है। Design of shaft, ठीक है, design of shaft, bending कम ये और वे, इसका डिफिनेशन जो कि स्क्रीन पर आपके जो क्वेश्चन दिख रहा है, ये क्वेश्चन को नोट कर लें, ठीक है, और इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से लिख कर और याद कर लें, ये बोर्ड में पक्का ही आना ही आना है, ठीक है।
वीडियो में देखिए, मैं आपको बात बता देता हूँ कि मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है Technical Science Info, जो इसका पीडीएफ है मेरे इस टेलीग्राम में आपको मिल जाएगा। आप वहां से लेकर आप अपने नोट्स में लिख सकते हैं, ठीक है। मेरे टेली मेरे इंस्टा चैनल है, मतलब इंस्टाग्राम का लिंक है, आप वहां से जाकर फॉलो कर सकते हैं। एसएससी पोली यूपीएससी मोटिवेशनल, इस इस चैनल के माध्यम से आपको जो यूपीएससी ये जो मोटिवेशनल है इंस्टाग्राम पर, इसके माध्यम से आपको मोटिवेशनल शॉर्ट मिलते हैं, मतलब कि मोटिवेशनल रील्स, मतलब कि पढ़ने का मज़ा तब आता है यार कि जब आप चारों ओर तरफ से आप मोटिवेट हो, ठीक है। ठीक है, आप मेरा फेसबुक पेज इसी यूट्यूब यूट्यूब चैनल के नाम से आप वहाँ भी देख सकते हैं। आप मेरा टेलीग्राम का दूसरा लिंक है सरकारी टीएस, मतलब कि इस लिंक में आप ज्वाइन हो जाओगे तो आपको गवर्नमेंट से सारी जो जॉब्स निकलती रहती है उस पर आपको सारी बिहार पुलिस, एसएससी से, सीजीएल, जीडी, इंजीनियर से सारी रिलेटेड जो भी जॉब आती है, सरकारी, प्राइवेट, एडिट, वो सारी नोटिफिकेशन इस इस चैनल के माध्यम से आपको मिलता है। सरकारी टीएस अभी तक अभी जाइए सर्च करिए, ठीक है, और ज्वाइन होइए। और मैं ये Technical Science Info Telegram channel का नाम है, वहाँ से आप ये पीडीएफ ले लीजिए। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंडों के पास, और एक प्यारा सा कमेंट करें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है। और मेरा मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है Technical Science Info, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you dear student. कैसा लगा प्लीज़ एक बार कमेंट ज़रूर करें।